हाय एवरीवन, मैं सुजाता। आज मैं आपको संसद से क्वेश्चन आंसर पढ़ाने वाली हूँ, तो आप लोग देखिए, ज़रूर पसंद आए तो लाइक शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। बगल में बेल आइकन का बटन आएगा, उसे भी प्रेस करिएगा, ताकि मैं कोई वीडियो डालूँ तो आप लोग को नोटिफिकेशन जल्दी से सबसे पहले आप लोग को मिल जाए। तो चलिए, ये क्वेश्चन आंसर है, इसमें ऑप्शन वाला नहीं है, इसमें मैं क्वेश्चन आंसर लाई हूँ, तो आप लोग तब भी अपना दिमाग लगाइएगा कि क्या इसका आंसर होना चाहिए, तब आंसर पढ़िएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संसद में कितने सदन हैं? तो भारतीय संसद में कितने सदन हैं? तो दो हैं। कौन-कौन? लोकसभा और rajyasabha. लोकसभा और rajyasabha दो सदन हैं। इंडियन parliament में कितने हाउसेस होते हैं? तो यही आपका हुआ दो, लोकसभा और rajyasabha. क्वेश्चन नंबर दूसरा, संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा कहा जाता है? तो ये लोकसभा को कहा जाता है। तो parliament का रिप्रेजेंटेटिव हाउस जो किसे बोलते हैं? लोकसभा को बोलते हैं। तो लोकसभा के सदस्य जो होते हैं उनका डायरेक्ट इलेक्शन होता है, वो लोगों का रिप्रेजेंटेशन करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरा, संसद का लोकप्रिय सदन कौन सा है? तो संसद का लोकप्रिय सदन लोकसभा है। तो इसलिए इसे लोकप्रिय बोलते हैं क्योंकि इसमें लोग डायरेक्ट वोट करते हैं, इसलिए इसे लोकप्रिय बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर चार, संसद का स्थायी सदन कौन सा है? तो rajyasabha है। और क्वेश्चन नंबर पाँच, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो दो बार। कितनी बार? दो बार। दो बार बैठक होना चाहिए, बीच में छः महीने से ज़्यादा का अंतराल नहीं होना चाहिए। ये आपका पांच क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर छः पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर छः है, सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? तो संसद करता है। क्वेश्चन नंबर सात, संसद के कुल सदस्यों का कितना भाग वैधानिक की मीटिंग वैधानिक की मीटिंग बुलाने के लिए आवश्यक है? तो एक बटा दस भाग, ठीक है, एक बटा दस। अगर एक बटा दस सदस्य हैं तभी संसद की बैठक होगी, अन्यथा नहीं होगी। इससे क्या बोलते हैं? इसे कोरम बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संघीय सरकार के नाम से जाना जाता है। संसदीय प्रणाली वाली सरकार को संघीय सरकार के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ, लोकसभा के अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? तो आपके पाँच सौ बावन वर्तमान में है, और पहले कितने थे? पाँच सौ पैंतालीस, लेकिन अब वर्तमान में पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, rajyasabha के अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? तो पाँच सौ पचास वर्तमान में, और पहले क्या थे? पाँच दो सौ पैंतालीस। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, लोकसभा की सर्वाधिक सीटें किस राज्य में है? तो लोकसभा की जो सर्वाधिक सीटें हैं ये आपके उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। यूपी में अस्सी सीटें हैं लोकसभा के लिए और सबसे ज़्यादा सदस्य लोकसभा में यूपी के ही हैं, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर आपका आ गया बारह, rajyasabha का सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, किसी संसद की योग्यता के संदर्भ में निर्णय कौन करता है? तो किसी संसद की योग्यता के संदर्भ में निर्णय राष्ट्रपति करता है। तो ये आपके क्वेश्चन हो गए। अब ये लास्ट के दो क्वेश्चन हो गए। दोस्तों वीडियो बताइएगा कैसा लगा, तो फिर मैं और भी वीडियो बना के जल्दी जल्दी अपलोड करूँगी। तो प्लीज़ आप कमेंट में बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल से शेयर ज़रूर करें ताकि मेरे चैनल से और लोग भी जुड़ें। क्वेश्चन नंबर आपका चौदह, लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो मीरा कुमार। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन, संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? तो संसद को भंग करने के लिए राष्ट्रपति सक्षम है। तो ये आपका पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। तो आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट में बताएं कि मेरा वीडियो कैसा लगा। दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।